क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, properties of parallel lines and their transversal का हमारा क्वेश्चन है। Let's see and write from the figure beside which are corresponding angle, alternate angle and of them interior angle in the same side of transverse. मतलब ये फिगर जो देख कर है इसमें आपको करस्पॉन्डिंग एंगल्स का नाम लिखना है। आप लिख लो किसका किसका नाम लिखना है ताकि आपको पता चले कि हमें किस चीज़ का नाम लिखना है। करस्पॉन्डिंग एंगल का नाम लिखना है, पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल का। फिर आपको अल्टरनेट एंगल का नाम लिखना है और आपका तीसरा जो है वो लिखना है, अ, interior angle in same side of transversal. आपका ये फिगर को देख के इतने सब चीज़ों का नाम लिखना है। एक चीज़ और मैं बता देती हूँ बच्चों, पिछले जो जब मैं पहले आपको बताई हूँ तो इसमें मैं आपको ये नहीं बताई थी कि जो करस्पॉन्डिंग एंगल, अल्टरनेट एंगल और interior angle on same side of transverse का मैं कुछ प्रॉपर्टीज़ बताई हूँ होंगी आपको पीछे। तो इसमें मैं आपको एक बात बता देती हूँ कि जब ये लाइंस जो है वो पैरेलल लाइंस आएंगे और इस पे तब अगर ट्रांसवर्स आएगा और तब जो है करस तभी है जो करस्पॉन्डिंग एंगल जो है वो आपस में बराबर होंगे, अल्टरनेट एंगल आपस में इक्वल होंगे और interior angle of same side of transverse का जो दो पेयर का जो प्लस होगा वो होगा 180 डिग्री। अगर ये दो लाइन जो पैरेलल नहीं है बच्चों तो हमारा ये इस जो है प्रॉपर्टीज़ करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होने का, अल्टरनेट एंगल इक्वल होने का और ये का सम 180, तब ये नहीं होगा। ये बस पैरेलल लाइंस को एक ट्रांसवर्स जो है वो इंटरसेक्ट करेगा तभी जो है ये सब प्रॉपर्टीज़ जो है वो लगेगा। इसमें हमको क्या लिखना है तो नाम लिखना है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें करस्पॉन्डिंग एंगल कौन-कौन सा है। तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स हमारा है 2 और 4, two and four, sorry two and six, two and six जो है वो हमारा जो है वो करस्पॉन्डिंग एंगल है, पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है। 3 और 7 पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है एंड 7 जो है वो पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है। एंगल 1 एंड 5 जो है करस्पॉन्डिंग एंगल है, अब पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है। एंड 4 और 8, एंगल 4 एंड एंगल 8 जो है वो a pair of corresponding angle है। अल्टरनेट एंगल कौन सा है? अल्टरनेट एंगल हमारा है, अ, Four and six, angle four and angle six, angle three और यहाँ पे सिक्स लिख देती हूँ, एंगल थ्री एंड फाइव जो है वो आपस में क्या है, angle three and angle five जो है वो आपस में क्या है, अल्टरनेट एंगल है। Interior angle in the same side of transverse कौन सा है, तो ये है एंगल थ्री एंड सिक्स और है एंगल फोर एंड एंगल फाइव। ये है बच्चों interior angle on the same side of transversal three और सिक्स और फोर और फाइव भी जो है वो है and interior angle in the same side of transversal. तो इस तरीके से हम ये सब का जो है बस, बस केवल नाम लिख लेंगे। ये सब का वैल्यू करस्पॉन्डिंग एंगल का वैल्यू इक्वल कब होगा, जब ये दोनों लाइंस जो है हमारा पैरेलल्स होते तभी ये इक्वल होता है। यहाँ ये लाइंस पैरेलल नहीं है, अगर आपको आपसे पूछे तो मैं बता देती हूँ, यहाँ पे ये जो है इक्वल नहीं होंगे क्योंकि ये लाइंस जो है वो पैरेलल्स नहीं है। तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। हमारा क्वेश्चन है इफ़ ए बी, यहाँ पे तो नाम मैं नहीं लिखी हूँ, ये ओ, ये ए बी हो गया, ये सी डी हो गया, यहाँ पे बहुत सारा क्वेश्चन दिया हुआ है, ये हो गया सी डी, ये हो गया ए बी, ये हो गया सी एंड डी। ओके बच्चों, यहाँ पे दिया हुआ है कि A B parallel to C D है, then let's write the measurement of the angles given below. यहाँ पे दिया हुआ है कि ए बी पैरेलल किसके है, तो आपका ए बी जो है वो बी, बी डी के जो है कि पैरेलल है। आपको यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकालनी है कि हमारा एक्स कितना होगा और वाई की वैल्यू निकालनी है कि वाई क्या होगा। तो एक्स और वाई की की वैल्यू जो है वो बच्चों हम बहुत तरीके से निकाल सकते हैं। यहाँ पे आप यहाँ पे देख लो कि यहाँ पे हमारा एक्स जो है और फिर ये लाइन देख लो, ये लाइन और ये लाइन आपस में क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है इस पॉइंट पे। तो यहाँ पे जो है जितना ये वर्टिकली, वर्टिकली अपोजिट एंगल बना दिया बच्चों, तो अगर यहाँ पे 55 है तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये 55 ही हो जाएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल से। इस तरीके से भी आप बना सकते हो और आप इस तरीके से भी बना सकते हो कि यहाँ पे अगर 55 दिया हुआ है तो ये किसके, यहाँ पे जो एंगल होगा, मान लो यहाँ पे एंगल आप ले लो 1, तो एंगल 1 इज इक्वल्स टू हो जाएगा एंगल 55 डिग्री। क्यों हो जाएगा, ये करस्पॉन्डिंग एंगल से जो है वो हो जाएगा।
करस्पॉन्डिंग एंगल से एंगल जो है वन जो हो जाएगा वो फिफ्टी फाइव डिग्री हो जाएगा, क्योंकि वन और ये जो है एंगल ये जो है वो बराबर होगा करस्पॉन्डिंग एंगल से, ए बी और सी डी पैरेलल है। तो अगर ये वन जो है वो फिफ्टी फाइव डिग्री होगा तो अल्टरनेट एंगल से x is equals to angle one is equals to angle fifty five degree हो जाएगा। ये अल्टरनेट, अल्टरनेट एंगल से, अल्टरनेट एंगल से x is equals to angle one हो जाएगा, ये दोनों आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा अल्टरनेट एंगल से। तो यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हो कि x हो जाएगा फिफ्टी फाइव डिग्री और वन और y को वन प्लस एंगल y क्या हो जाएगा आपका, वन और y हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। क्यों हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री? क्योंकि ये लीनियर पेयर बनाता है बच्चों, तो ये लीनियर पेयर बनाता है। तो अगर आपका एंगल वन जो है वो हो गया फिफ्टी फाइव डिग्री, तो y क्या हो जाएगा, y हो जाएगा one hundred eighty degree minus fifty five degree, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव डिग्री। तो यहाँ पे आपका निकल गया x निकल गया बच्चों फिफ्टी फाइव डिग्री और y निकल गया वन ट्वेंटी फाइव डिग्री। तो इस तरीके से आप इसका जो है वैल्यू निकालोगे। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारा ये क्वेश्चन नंबर जो है बी कैसा बनेगा। हम पहला तो आपको बता दिए बच्चों, सेकंड जो है वो मैं बताती हूँ। इसमें x की वैल्यू निकालनी है, तो x की वैल्यू निकालने के लिए आपको देखिए बच्चों, यहाँ पे आप नाम लिख, लिख दो वन और यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे लिख दो one. Angle, angle one is equals to angle sixty eight degree हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? करस, करस्पॉन्डिंग एंगल से जो है वो ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्सटी एट डिग्री हो जाएगा। Angle one plus angle x जो है वो हो जाता है एक सौ अस्सी डिग्री। क्यों? क्योंकि ये लाइन है और ये जो है वो आपस में लीनियर पेयर बनाता है। तो एंगल एक्स क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री माइनस सिक्सटी एट डिग्री, तो एक्स, एंगल एक्स जो है वो हो जाएगा आपका एक सौ बारह डिग्री जो होगा एंगल एक्स हो जाएगा बच्चों, वन हंड्रेड ट्वेल्व डिग्री। इस तरीके से आप बना लोगे। इसको और भी तरीका है बनाने के लिए, आप सिक्सटी एट और यहाँ से सिक्सटी एट और यहाँ पे आप एंगल टू ले लोगे, इसको इसको अल्टरनेट एंगल से इक्वल कर दोगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी एट, और यहाँ से ये लीनियर पेयर बनाएगा तो एक सौ अस्सी में सिक्सटी एट माइनस कर दोगे तो ये भी निकल जाएगा कि आपका एक सिक्सटी एट हो जाएगा, सॉरी वन हंड्रेड से माइनस कर दोगे ये सिक्सटी एट हो जाएगा। तो, तो इस तरीके से भी आप बना लोगे। तो इसको बनाने के लिए आपको बहुत सारे तरीके हैं बच्चों, आप किसी भी तरीके से जो तरीका आपको समझ में आता है उस तरीके से जो है आप इसका आंसर निकाल लोगे। अब हम इसका तीसरा नंबर वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो तीसरा सॉल्व करने के लिए हमारा क्वेश्चन ये दिया हुआ है बच्चों, क्वेश्चन हमारा एक्स निकालना है। यहाँ से आप ले लो एंगल वन ले लो, angle one is equals to angle one hundred हो जाएगा डिग्री। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें भी ये जो है करस्पॉन्डिंग एंगल है, पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है, वन और हंड्रेड जो है करस्पॉन्डिंग एंगल है। Angle one plus angle X जो है वो हो गया एक सौ अस्सी डिग्री। क्यों? ये दोनों जो है वो आपस में लीनियर पेयर बनाएगा। मैं बच्चों पहले भी बता दी हूँ, अगर आपको लीनियर पेयर नहीं पता है कि लीनियर पेयर क्या होता है तो आप मुझे कमेंट कर दो, मैं आपको लीनियर पेयर भी जो है वो समझा दूँगी। तो अगर एंगल जो है वन जो है वो एक सौ अस्सी डिग्री है तो यहाँ पे एक्स जो हो जाएगा, एक्स हो जाएगा आपको एक सौ अस्सी डिग्री माइनस हंड्रेड डिग्री, तो एंगल एक्स जो है वो एटी डिग्री निकल जाएगा। तो यहाँ से आपका अस्सी डिग्री निकल गया बच्चों। तो इस तरीके से आप करस्पॉन्डिंग एंगल का यूज़ करके, लीनियर पेयर का यूज़ करके, अल्टरनेट एंगल का यूज़ करके या अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, आप किसी भी तरह से निकालोगे तो आपका आंसर जो है वो सेम आएगा। और इस तरीके से जो है वो आपका सारे का आंसर जो है बच्चों वो निकल जाएगा। ये बच्चों अब हम क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं, देखते हैं हमारा क्वेश्चन में क्या है। हमारा क्वेश्चन है let's write the measurement of seven angle from the figure beside if X Y parallel to P Q. यहाँ पे आपको सेवन एंगल जो दिया हुआ है, one two three four five six seven, ये सेवन एंगल जो है वही आपको जो है वो मेज़र करना है, निकालना है आपको। और क्या दिया हुआ है कि एक्स और पैरेलल टू पी क्यू है। तो यहाँ से आप देख सकते हो बच्चों कि आपका फिफ्टी, अ, डिग्री जो है वो one, one two three four five six seven इतना एंगल आपको निकालना है। अगर ये दोनों लाइन पैरेलल है और ये जो है ये ट्रांसवर्स गया है बीच से, तो आपका करस्पॉन्डिंग एंगल जो है इसमें इक्वल होगा, अल्टरनेट एंगल इक्वल होगा और सम और क्या होगा, प्लस होगा same side of transfer interior angle, interior angle का एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो यहाँ से आप देख लो angle one plus angle fifty degree is equals to क्या हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। क्यों हो जाएगा बच्चों? क्योंकि आप ये देख लो ये लीनियर पेयर बना रहा है। पचास प्लस वन, ये जो लाइन दिख रहा है आपको, ये पूरा लाइन ये जो है ये लीनियर पेयर बना रहा है। तो angle one plus fifty degree is equals to one hundred eighty degree हो जाएगा। यहाँ से एंगल वन आपका क्या हो गया, eight one hundred eighty degree minus fifty degree, तो angle one is equals to हो गया वन हंड्रेड थर्टी डिग्री बच्चों। अब ये हमारा जो है वो angle one one hundred thirty degree आ गया। यहाँ से आप देख सकते हो बच्चों कि angle one is equals to angle four है। क्यों है? क्योंकि ये करस्पॉन्डिंग एंगल है।
करस्पॉन्डिंग एंगल है, इसलिए क्या है ये आपस में क्यों क्या है इक्वल है। तो एंगल फोर हमारा कितना हो जाएगा, 130 डिग्री हो जाएगा यहाँ से। अब angle four is equals to angle three होगा अल्टर, अल्टरनेट एंगल, और अगर ये पैरेलल है तो हमारा अल्टरनेट एंगल जो होता है वो क्या हो जाता है, इक्वल होता है। तो एंगल थ्री भी 130 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें वन मिल गया 130 डिग्री बच्चों। यहाँ से हमारा करस्पॉन्डिंग एंगल है तो 130 डिग्री मिल गया फोर, और यहाँ से ये दोनों एंगल जो है अल्टरनेट एंगल है तो ये मिल गया 130 डिग्री। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि angle three is equals to angle six है बच्चों, एंगल सिक्स है किस चीज़ से, करस्पॉन्डिंग एंगल से। तो एंगल सिक्स भी हमारा 130 डिग्री हो गया, ये भी हमारा क्या हो गया बच्चों, 130 डिग्री हो गया। अब यहाँ से अब आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पे ये बहुत तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, आप निकाल सकते हो। एंगल सिक्स प्लस एंगल सेवन जो है वो भी एक लीनियर पेयर बनाता है। तो एंगल सिक्स अगर जो है वो 130 डिग्री है तो एंगल सेवन कितना हो जाएगा बच्चों, 180 डिग्री माइनस 130 डिग्री, तो एंगल सेवन क्या हो जाएगा, 50 डिग्री। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, ये हमें 50 डिग्री मिल गया। यहाँ से आप ये इन दोनों को भी लीनियर पेयर से बना दोगे, angle five plus angle five plus angle six, ये भी हमारा क्या बना रहा है, लीनियर पेयर बना रहा है बच्चों। तो एंगल अगर सिक्स जो है वो 130 डिग्री है तो हमारा 180 कर लो, तो एंगल फाइव हमारा क्या हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस 130 डिग्री, एंगल फाइव भी हमारा जो है वो 50 डिग्री निकल जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा 50 डिग्री। अब angle five is equals to angle two है, ये कौन सा एंगल है, अल्टरनेट एंगल हो गया बच्चों। तो हमारा एंगल टू जो है वो भी निकल जाएगा, 50 डिग्री निकल गया बच्चों। तो इस तरीके से जो है आप पूरा एंगल जो है वो निकाल लोगे। आप बहुत तरीके से निकाल सकते हो, आप इसको भी लीनियर पेयर करके इसको अल्टरनेट से निकाल सकते हो, या तो फिर थ्री और फाइव को भी प्लस करोगे तो वो same side of interior angle of same side of transverse का जो प्लस होता है वो 180 डिग्री होता है, तो इससे निकल जाएगा। आप इसको और इसको थ्री और सिक्स को इक्वल करके करस्पॉन्डिंग एंगल से निकाल सकते हो, या फिर इसको इसको लीनियर पेयर कर दो टू और थ्री को, और इससे एक, एक ये निकल जाएगा तो इससे आपका पचास निकल जाएगा।
लीनियर पेयर से। फिर इसको इसको टू और फोर को आप जो है वो same side of transverse angle से आप इन दोनों का सम जो है एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो और इसको निकाल सकते हो। या तो फिर आप इसको इसको लीनियर पेयर ले सकते हो, आप इसको इसको लीनियर ले पेयर ले सकते हो, आप करस्पॉन्डिंग एंगल से भी निकाल लोगे, इसको इसको करस्पॉन्डिंग करके निकाल लोगे, इसको इसको करस्पॉन्डिंग करके निकाल लोगे। लेकिन आप किसी भी तरीके से करोगे तो आपका जो भी आंसर आएगा वो जो मेज़रमेंट आएगा, डिग्री जो आएगा वो सेम ही आएगा हर सिचुएशन में। तो आप इस तरीके से ये सब का यूज़ करके आप इसका जो है वो आंसर निकाल सकते हो, इसका पूरा डिग्री निकाल सकते हो।